हेलो मित्रों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Raghav sir science में। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको कक्षा दसवीं विषय विज्ञान की प्रश्न बैंक 21-22 के महत्वपूर्ण अति लघुत्तरीय प्रश्नों के सटीक और सरल उत्तरों को बताएँगे। परीक्षा में सबसे ज्यादा यही प्रश्न पूछे जाते हैं। यह वीडियो आपके लिए बहुत लाभदायक है। ये भाग तीन है जिसमें हम अध्याय 10 से 16 तक के शेष बचे अति लघुत्तरीय प्रश्न ले रहे हैं। इसके पहले भाग एक और भाग दो भी आप देखें। बढ़ते हैं अध्याय 10, प्रकाश का परावर्तन एवं अपवर्तन का पहला अति लघुत्तरीय प्रश्न। गोलीय दर्पण किसे कहते हैं? गोलीय दर्पण के प्रकार बताइए। उत्तर है गोलीय दर्पण ऐसे दर्पण जिनका परावर्तक पृष्ठ गोलीय होता है, गोलीय दर्पण कहलाते हैं। प्रकार गोलीय दर्पण दो प्रकार के होते हैं, पहला अवतल दर्पण, दूसरा उत्तल दर्पण। प्रश्न क्रमांक दो, हीरे का अपवर्तनांक 2.42 है, इस कथन का क्या अभिप्राय है? हीरे का अपवर्तनांक 2.42 से अभिप्राय है कि प्रकाश की हीरे में चाल उसकी निर्वात में चाल तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड का एक बटा दो दशमलव चार दो गुना होती है, अर्थात हीरा सर्वाधिक सघन माध्यम है। आप और सरल भाषा में लिख सकते हैं, हीरे का अपवर्तनांक 2.42 है, यह बताता है कि हीरा सर्वाधिक सघन पदार्थ है और इसमें प्रकाश की चाल सबसे कम होती है। प्रश्न क्रमांक तीन, कोई प्रकाश की किरण एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में प्रवेश करते समय अपना पथ क्यों मोड़ लेती है? उत्तर है, प्रकाश किरण जब एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में तिरछी प्रवेश करती है तो उसका वेग बदल जाता है, अर्थात प्रकाश की चाल दूसरे माध्यम में कम या ज्यादा हो जाती है, जिससे वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, नए पथ पर गमन करने लगती है या मुड़ जाती है। सरल सी भाषा में, जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो उसका वेग बदल जाता है, वेग बदलने से वह अपने मार्ग से मुड़ जाती है। अध्याय बारह, विद्युत के अति लघुत्तरीय प्रश्नों की ओर। पहला प्रश्न, विद्युत परिपथ का क्या अर्थ है? विद्युत परिपथ किसी विद्युत धारा के सतत एवं बंद पथ को हम विद्युत परिपथ कहते हैं। अर्थात हम एक सर्किट बनाएँ, एक परिपथ बनाएँ, तारों की मदद से आपकी बैटरी, कुंजी, प्रतिरोध, धारा मापी, विभव मापी, इन सबको जोड़कर एक बंद परिपथ बनाएँ और उसमें से लगातार बिजली बहे तो उसी को हम विद्युत परिपथ कहते हैं।
प्रश्न क्रमांक दो, विद्युत धारा के मात्रक की परिभाषा लिखिए। अब आप जानते हैं विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर है, हमें एम्पियर की परिभाषा लिखना है। एम्पियर की परिभाषा है, किसी विद्युत परिपथ में एक कूलोम आवेश एक सेकंड में प्रवाहित हो तो उसे एक एम्पियर विद्युत धारा कहते हैं। अर्थात एक सेकंड में एक कूलोम आवेश का बहना एक एम्पियर कहलाता है। प्रश्न क्रमांक तीन, किसी चालक का प्रतिरोध किन किन कारकों पर निर्भर करता है? उत्तर है, किसी चालक का प्रतिरोध निम्न कारकों पर निर्भर करता है, चालक की लंबाई, दूसरा है चालक की अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, तीसरा है चालक के पदार्थ की प्रकृति। दो नंबर में आपको केवल इतना ही लिखना है। अगर ये प्रश्न तीन चार अंकों में आता तो फिर आपको बताना पड़ता कि चालक की लंबाई प्रतिरोध को कैसे प्रभावित करती है। पर हम पढ़ रहे हैं केवल अति लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक चार, समान पदार्थ के दो तारों में यदि एक पतला और दूसरा मोटा हो तो इनमें से किसमें विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित होगी जबकि उन्हें समान विद्युत स्रोतों में संयोजित किया जाता है, और क्यों? लीजिए उत्तर। कितना प्रश्न बड़ा है, उत्तर बहुत छोटा है। मोटे तार में विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित होगी। अब हमसे पूछा है क्यों? क्योंकि मोटे तार का विद्युत प्रतिरोध पतले तार से कम है। हमेशा याद रखें, अगर आपको बिजली या विद्युत धारा एक जगह से दूसरी जगह ले जानी है तो आप मोटे से मोटा तार इस्तेमाल करें। प्रश्न क्रमांक पांच, विद्युत टोस्टरों एवं विद्युत इस्त्रियों के तापन अवयव शुद्ध धातु के न बनाकर मिश्र धातु के क्यों बनाए जाते हैं? शुद्ध धातुओं की अपेक्षा मिश्र धातु का प्रतिरोध अधिक होता है, इसलिए अधिक प्रतिरोध उत्पन्न करने के लिए विद्युत टोस्टरों एवं विद्युत इस्त्रियों के तापन अवयव शुद्ध धातु के न बनाकर मिश्र धातु के बनाए जाते हैं। मिश्र धातु का प्रतिरोध ज्यादा होता है, तो मिश्र धातुओं के जो तार होते हैं वो बहुत तेजी से गर्म हो जाते हैं। जब उनमें से बिजली बहती है, विद्युत धारा, तो वो गर्म हो जाते हैं, उनसे प्रकाश और ऊष्मा निकलने लगती है। और टोस्टर और इस्त्री यही तो काम करते हैं। टोस्टर और जो प्रेस करने वाली स्त्री है उससे ऊष्मा निकलती है, गर्मी निकलती है। और गर्मी कौन निकालेगा? उच्च प्रतिरोध का तार। और उच्च प्रतिरोध किसका होता है? मिश्र धातुओं का। इसलिए मिश्र धातुओं के तार का इस्तेमाल हम इन उपकरणों में करते हैं। प्रश्न क्रमांक छह, निम्नलिखित को स्पष्ट कीजिए। अब ये काफी बड़ा प्रश्न है, इसमें चार अलग-अलग क्वेश्चंस हैं। हर क्वेश्चन अलग-अलग आएगा, एक साथ चारों प्रश्न नहीं आएंगे, हर प्रश्न अलग-अलग दो-दो अंक का पूछा जा सकता है। तो उत्तर हम एक साथ लिख रहे हैं। पहला है प्रश्न है, विद्युत लैंप के तंतुओं के निर्माण में प्रायः एकमात्र टंगस्टन धातु का ही उपयोग क्यों किया जाता है? पुराने बल्ब चलते थे सीएफएल के पहले, उसमें देखना एक पतला सा तार लगा हुआ रहता है, वो फिलामेंट है बल्ब का, टंगस्टन धातु का बना होता है, वही तो गर्म हो जाता है और उस तभी तो प्रकाश निकलता है, और अगर वो टूट जाए तो बल्ब खराब।
तो टंगस्टन के क्यों बनता है? नीचे उत्तर है क्योंकि टंगस्टन उच्च प्रतिरोध एवं उच्च गलनांक वाली धातु है। प्रतिरोध बहुत ज्यादा है तो ये बहुत जल्दी गर्म होकर प्रकाश पैदा करता है और इसका गलनांक बहुत ज्यादा होता है तो ये पिघलता भी नहीं है, टूटता भी नहीं है। ब नंबर का प्रश्न है, घरेलू विद्युत परिपथों में श्रेणी क्रम संयोजन का उपयोग क्यों किया जाता है? घर में हम लाइट कनेक्शन करवाते हैं ना, तो घर के जितने भी उपकरण हैं वो सब श्रेणी क्रम में नहीं जोड़े जाते, बल्कि किस क्रम में जोड़े जाते हैं? समानांतर क्रम में। ऐसा क्यों? एक ही तार से आप घर के सारे उपकरण नहीं जोड़ सकते, सबके लिए अलग-अलग तार जाता है। उत्तर है श्रेणी क्रम संयोजन से परिपथ का प्रतिरोध बढ़ जाता है, जिससे लघुपतन या शॉर्ट सर्किट हो सकता है। श्रेणी क्रम में जोड़ दोगे सारे उपकरण तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा, प्रतिरोध बढ़ने से तार गर्म होकर पिघल जाएगा, टूट जाएगा, घर में आग लग सकती है। तीसरा या सी नंबर का प्रश्न है, किसी तार का प्रतिरोध उसकी अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल में परिवर्तन के साथ किस प्रकार परिवर्तित होता है? उत्तर है सी, किसी तार का प्रतिरोध उसकी अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल अर्थात मोटाई के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अर्थात मोटे तार का प्रतिरोध कम और पतले तार का प्रतिरोध ज्यादा, इसलिए लाइट फिटिंग में भी हम मोटे तारों का इस्तेमाल करते हैं। विद्युत संचारण के लिए प्रायः कॉपर तथा एल्यूमिनियम के तारों का ही उपयोग क्यों किया जाता है? उत्तर है डी, कॉपर एवं एल्यूमिनियम के तारों का प्रतिरोध कम होता है तथा ये विद्युत के अच्छे चालक होते हैं, इसलिए विद्युत संचारण के लिए इनका उपयोग किया जाता है। तो ये जो कॉपर और एल्यूमिनियम, इन दो के तार का ही उपयोग हम घर में लाइट फिटिंग में करते हैं, क्योंकि ये विद्युत के अच्छे चालक होते हैं, इनमें विद्युत धारा आसानी से बहती है, ये गर्म नहीं होते, पिघलते नहीं है ये। चलिए बढ़ते हैं अब हम <clears throat> इस अध्याय के अंतिम प्रश्न, जो एक आंकिक प्रश्न है जिसे गणितीय रूप से सॉल्व करना पड़ेगा। 220 वोल्ट की विद्युत लाइन का उपयोग किए जाने वाले बहुत से बल्बों का अनुपतनांक 10 वाट है। यदि 220 वोल्ट लाइन से अनुमन अधिकतम विद्युत धारा 5 एम्पियर है तो इस लाइन के दो तारों के बीच कितने बल्ब पार्श्व क्रम या समानांतर क्रम में संयोजित किए जा सकते हैं? लीजिए, सबसे पहले यहाँ आप बल्ब की पावर लिख दीजिए। उन्होंने कहा है कि बल्ब का अनुमतांक, यानी बल्ब पे लिखा 10 वाट, तो ये बल्ब की शक्ति हो गई। उसके बाद बल्ब को जिस परिपथ में जोड़ा जा रहा है उसका विभवांतर है 220 वोल्ट और उस परिपथ में या उस बल्ब में से बहने वाली विद्युत धारा है 5 एम्पियर। ये तीन बातें हमें दे रखी हैं। हमसे पूछा है कि आप कितने बल्बों को पार्श्व क्रम में जोड़ सकते हैं। तो ध्यान दीजिए, अपन पहले मान लें, माना कि बल्बों की कुल संख्या n है या x है। अब हम यहां पर शक्ति का फार्मूला लगाएंगे। सभी बल्बों की शक्ति बराबर विभवांतर गुणित विद्युत धारा, अर्थात P बराबर V into I।
अब यहाँ पर सभी बल्बों की शक्ति, एक बल्ब की शक्ति है 10 वॉट, तो सभी बल्बों की कितनी हो जाएगी? एन दस वॉट, एन का गुणा कर दो, तो सभी बल्बों की शक्ति की जगह हमने लिख दिया एन दस वॉट. विभवांतर देख लीजिए 220 वोल्ट, विद्युत धारा देख लीजिए 5 एम्पियर, 220 और 5 का गुणा करिए, उसमें 10 से भाग लगा दीजिए, एन बराबर आ गया 110, अर्थात हम अधिकतम 5 एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित करने के लिए 10-10 वोल्ट के 110 बल्बों को पार्श्व या समानांतर क्रम में संयोजित कर सकते हैं। बढ़ते हैं अध्याय 15 हमारा पर्यावरण के अति लघुत्तरीय प्रश्नों की ओर। ग्लोबल वार्मिंग के कोई दो कारण लिखिए। ग्लोबल वार्मिंग अर्थात पृथ्वी का गर्म होना, उसके दो कारण। पहला है जंगलों या पौधों को काटना और दूसरा है ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन। ग्रीन हाउस गैसें जीवाश्म ईंधन जैसे पेट्रोल और डीजल के अधिकाधिक उपयोग से बनती हैं। ग्रीन हाउस गैसों में आती हैं कार्बन डाइऑक्साइड, मैथेन, जलवाष्प। प्रश्न क्रमांक दो, खाद्य श्रृंखला एवं खाद्य जाल में अंतर लिखिए। दो अंकों का है तो दो अंतर लिखना पड़ेंगे। खाद्य श्रृंखला, पारिस्थितिक तंत्र में सभी जीव भोजन ग्रहण करने के लिए एक दूसरे से श्रृंखला के रूप में जुड़े रहते हैं, उसे खाद्य श्रृंखला कहते हैं। इसमें ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है। जबकि खाद्य जाल क्या है? पारिस्थितिक तंत्र में अनेक खाद्य श्रृंखलाएँ परस्पर आपस में जुड़ी होती हैं, उसे खाद्य जाल कहते हैं। इसमें ऊर्जा का प्रवाह अनेक दिशाओं में होता है। आप इतना भी लिख सकते हैं कि खाद्य श्रृंखला में जीवों की संख्या कम होती है, जबकि खाद्य जाल में जीवों की संख्या अधिक होती है। प्रश्न क्रमांक तीन, ग्रीन हाउस प्रभाव समझाइए। वायुमंडल में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड, मैथेन और जलवाष्प, जिन्हें हम ग्रीन हाउस गैसें भी कहते हैं, पृथ्वी से परावर्तित होने वाले अवरक्त किरणों को अवशोषित कर लेती है, जिससे वायुमंडल का तापमान बढ़ जाता है। वायुमंडल के गर्म होने को ही हम ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं और इसी ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण ही पृथ्वी पर जीवन संभव है। लेकिन अब औद्योगिकीकरण के कारण अधिकाधिक वाहनों के उपयोग से ग्रीन हाउस गैसों की मात्रा बढ़ गई है, जिससे ग्रीन हाउस प्रभाव बढ़ गया है, पृथ्वी का सामान्य तापमान अधिक हो गया है, वो नुकसानदायक है, उसी को हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। चलिए प्रश्न क्रमांक चार, हमारे क्रियाकलाप वातावरण को किस प्रकार प्रभावित करते हैं? हम जो भी कर रहे हैं उससे वातावरण को कोई नुकसान हो रहा है क्या? यही हमें लिखना है। उत्तर है, हमारे क्रियाकलाप वातावरण को निम्न प्रकार से प्रभावित करते हैं। पहला, जीवाश्म ईंधनों के दहन से वायु प्रदूषित होती है, वाहनों से निकला धुआं, औद्योगिक अपशिष्टों से जल प्रदूषित होता है।
वनों की कटाई से कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा तथा ग्रीन हाउस प्रभाव बढ़ता है, ग्लोबल वार्मिंग आ जाती है। चौथा, सीएफसी के प्रयोग से ओजोन परत को नुकसान होता है। प्रश्न क्रमांक पाँच, पारितंत्र में कितने प्रकार के घटक होते हैं, नाम लिखिए। तो पारितंत्र में दो प्रकार के घटक होते हैं, जैविक और अजैविक। जैविक घटकों में उत्पादक अर्थात हरे पौधे, उपभोक्ता अर्थात जंतु तथा अपघटक या अपमार्जक अर्थात सूक्ष्म जीव आते हैं, जबकि अजैविक घटकों में वायु, जल, सूर्य का प्रकाश, तापमान, मिट्टी इत्यादि आते हैं। प्रश्न क्रमांक छह, पर्यावरणीय प्रदूषक क्या है? तीन अजैव निम्नीकरणीय प्रदूषकों के नाम लिखिए जो मानव के लिए हानिकारक हैं। पर्यावरणीय प्रदूषक अर्थात वह पदार्थ या वस्तुएँ जिनसे प्रदूषण फैलता है, पर्यावरणीय प्रदूषक कहलाते हैं। अर्थात प्रदूषण फैलाने वाले पदार्थ प्रदूषक कहलाते हैं। तीन अजैव निम्नीकरणीय प्रदूषक, अजैव निम्नीकरणीय जो नष्ट नहीं होते, लंबे समय तक प्रकृति में मौजूद रहते हैं, पर्यावरण को नुकसान पहुंचाते हैं। उनके नाम है प्लास्टिक, रबर, कांच, धातुएँ इत्यादि। ये कभी नष्ट नहीं होते, सालों साल, इसलिए इनको कहते हैं अजैव निम्नीकरणीय प्रदूषक। प्रश्न क्रमांक सात, ओजोन परत की क्षति हमारे लिए चिंता का विषय क्यों है? इस क्षति को सीमित करने के लिए क्या कदम उठाए गए हैं? ओजोन परत पराबैंगनी अल्ट्रावायलेट विकिरणों का अवशोषण कर लेती है तथा उन्हें पृथ्वी तक पहुँचने से रोकती है, जिससे पृथ्वी पर जीवन संभव है। अगर ये ओजोन परत नष्ट हो जाए, इसमें छेद हो जाए, ये पतली हो जाए, तो पराबैंगनी किरणें पृथ्वी पर आएँगी और हमें तरह-तरह के कैंसर हो जाएँगे। इसलिए ओजोन परत को सुरक्षित रखना बहुत जरूरी है। अब इसके लिए क्या प्रयास हो रहे हैं? इसकी क्षति को सीमित करने के लिए उन्नीस सौ सत्तासी में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम अर्थात यूएचईपी में क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी के उत्पादन एवं उपयोग को सीमित करने का निर्णय लिया गया, क्योंकि यही क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन परत को नुकसान पहुंचाता है। प्रश्न क्रमांक आठ, क्या होगा यदि हम एक पोषी स्तर के सभी जीवों को समाप्त कर दें? अगर हम किसी आहार श्रृंखला के एक पोषण स्तर के जीवों को मार दें तो क्या होगा? यदि हम एक पोषण स्तर के सभी जीवों को समाप्त कर दें तो उन जीवों के एक स्तर पहले के जीवों की संख्या बढ़ जाएगी तथा उसके बाद के पोषी स्तर के जीव धीरे-धीरे समाप्त हो जाएँगे और आहार श्रृंखला का संतुलन खराब हो जाएगा। यदि हम किसी आहार श्रृंखला में से शाकाहारी जीवों को मार दें तो बताओ क्या होगा? शाकाहारी जीव मर जाएँगे तो वे, वे जिनको खाते थे हरे पौधे, पौधों की मात्रा बहुत बढ़ जाएगी, जंगल ही जंगल हो जाएगा, हर जगह पेड़ पौधे। और उनको बाद में खाता था मांसाहारी जीव, वो मांसाहारी जीव को खाने के लिए कुछ नहीं मिलेगा और वे पूरी तरह से मर जाएँगे। तो किसी भी आहार श्रृंखला के अगर एक पोषण स्तर को नष्ट कर दिया जाए तो उसके आगे वाले जीवों की संख्या बढ़ जाती है, पीछे वाले जीवों की संख्या घट जाती है।
प्रश्न क्रमांक नौ, अम्ल वर्षा क्या है और कैसे होती है लिखिए। बारिश के पानी में जब अम्ल की मात्रा बढ़ जाती है तब उस वर्षा को अम्ल वर्षा कहते हैं। ये परिभाषा हो गई। आप ऐसे भी लिख सकते हैं, बारिश के रूप में अम्लों का गिरना अम्ल वर्षा कहलाता है। कैसे होती है, इसके पीछे क्या कारण है, क्यों एसिड रेन हो रही है? उत्तर है, जब जीवाश्म ईंधन के दहन से उत्पन्न गैसें जैसे नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड वर्षा के जल के साथ प्रतिक्रिया करते हैं तो अम्ल बनता है और अम्लीय वर्षा होती है। नाइट्रोजन के ऑक्साइड बारिश के पानी के साथ क्रिया करके नाइट्रिक अम्ल बनाते हैं और सल्फर के ऑक्साइड पानी के साथ क्रिया करके सल्फ्यूरिक अम्ल बनाते हैं। ये अम्लीय वर्षा जल स्रोतों को खराब कर देती है, खेती को खराब कर देती है, मार्बल और लोहे से बने हुए इमारतों और पुलों को खराब कर देती है। प्रश्न दस, जैव निम्नीकरणीय प्रदूषक और अजैव निम्नीकरणीय प्रदूषक में उदाहरण सहित अंतर लिखिए। जैव निम्नीकरणीय प्रदूषक वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रिया द्वारा अपघटित या नष्ट हो जाते हैं, जैव निम्नीकरणीय कहलाते हैं। उदाहरण, पौधों और जंतुओं के मृत अवशेष, कागज, कपड़ा, अनाज, फल, सब्जी, छिलके, ये आसानी से बहुत कम समय में नष्ट हो जाएंगे, पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, इन्हें कहेंगे जैव निम्नीकरणीय प्रदूषक। और अजैव वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित या नष्ट नहीं होते, अर्थात सूक्ष्म जीवों के द्वारा जिनको नष्ट नहीं किया जा सकता और लंबे समय तक पर्यावरण में बने रहते हैं, अर्थात पर्यावरण को हानि पहुंचाते हैं, उन्हें हम अजैव निम्नीकरणीय प्रदूषक कहते हैं, जैसे प्लास्टिक, रबर, कांच, धातुएं इत्यादि। उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसे अपने मित्रों को अवश्य शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही अन्य शिक्षाप्रद वीडियो को देखने के लिए मुझसे जुड़े रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।